Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं शॉर्ट स्टोरी रिवोल्यूशन। इस शॉर्ट स्टोरी को लिखा है Flannery O'Connor ने। कनौर एक अमेरिकन राइटर थी। उन्होंने इस शॉर्ट स्टोरी को 1964 में पब्लिश किया। कनौर ने अपनी डेथ से कुछ अर्सा पहले ही इस स्टोरी को लिखा और पब्लिश किया। इस शॉर्ट स्टोरी को एक गॉथिक स्टोरी कहा जाता है। गॉथिक किसे कहते हैं? गॉथिक का मतलब है ऐसी स्टोरी जिसके अंदर मिस्ट्री हो और हॉरर हो। तो इस स्टोरी के अंदर भी हम देखते हैं कि लाइफ के डार्क एस्पेक्ट को डिस्कस किया गया है, इसलिए इसे गॉथिक स्टोरी कहते हैं। ये शॉर्ट स्टोरी एक मिडल एज्ड वीमेन के बारे में है जिसका नाम है मिसेस टर्पिन। मिसेस टर्पिन एक मिडल एज की औरत हैं जिन्हें अपने आप पर और अपनी ज़िंदगी पर बहुत गरूर है। उन्हें लगता है कि खुदा ने उन्हें एक बेहतरीन ज़िंदगी दी है। वो लोगों को उनकी शक्ल, उनके रंग और उनके घर बार की बेसिस पर जज करती हैं और अपने से कमतर लोगों को हकारत की नज़र से देखती हैं। ये शॉर्ट स्टोरी उन्हीं के बारे में है। तो चलिए स्टोरी को पढ़ते हैं हम। रेवलेशन, ये कहानी है मिसेस टर्पिन की। मिसेस टर्पिन अपने हस्बैंड क्लॉड की टांग पर मौजूद ज़ख्म के इलाज के लिए डॉक्टर के ऑफिस जाती हैं। वो डॉक्टर के ऑफिस में मौजूद वेटिंग एरिया में इंतज़ार के लिए पहुंचती हैं। वेटिंग एरिया के अंदर मिसेस टर्पिन को बैठने के लिए कोई जगह नहीं मिलती। वो वेटिंग एरिया में मौजूद एक औरत से बात करना शुरू कर देती हैं। उनके मुताबिक वो औरत दिखने में बाकी सबसे बेहतर है। वो औरत अपनी बेटी के साथ डॉक्टर का इंतज़ार कर रही होती है। उसकी बेटी का नाम है मैरी ग्रेस, जो कि मिसेस टर्पन के मुताबिक बहुत अजीब शक्ल की है। मिसेस टर्पन वेटिंग एरिया में मौजूद दूसरे लोगों पर भी नज़र डालती हैं और सबको उनकी शक्ल और क्लास के मुताबिक जज करती हैं। मिसेस टर्पन एक दूसरी औरत को वाइट ट्रैश का लक़ब देती हैं और खुदा का शुक्र अदा करती हैं कि उन्होंने उसे वाइट ट्रैश या काला पैदा नहीं किया, क्योंकि मिसेस टर्पन के मुताबिक इंसानों की दर्जाबंदी उनके रंग, शक्ल, घर बार और ज़मीनों से होती है। मिसेस टर्पन मैरी ग्रेस को बहुत अजीब तरीके से देखती हैं क्योंकि उन्हें उसकी बदसूरती पर अफसोस हो रहा होता है। मैरी ग्रेस, जो कि किताब पढ़ने में मगन है, उसे मिसेस टर्पन के इस तरह देखने पर गुस्सा आ रहा होता है। मिसेस टर्पन मैरी की माँ और वाइट ट्रैश औरत को बताती हैं कि उनके पास एक अच्छा घर और ज़मीन है जिसमें उन्होंने जानवर पाले हुए हैं।
उनकी बातों के दौरान एक ब्लैक डिलीवरी बॉय ऑफिस में दाखिल होता है। उस डिलीवरी बॉय को देखकर मिसेस टर्पन बहुत हमदर्दी के साथ उससे बात करती हैं और कहती हैं कि इन ब्लैक अमेरिकन्स को अफ्रीका वापस भेज देना चाहिए और कहती हैं कि शुक्र है खुदा ने उन्हें ऐसा पैदा नहीं किया। मैरी को ये बातें सुनकर और गुस्सा आ जाता है। मिसेस टर्पन मैरी से उसके कॉलेज और उसकी किताब के बारे में पूछती हैं, लेकिन मैरी उन्हें जवाब नहीं देती। मैरी की माँ मिसेस टर्बन की इस तरह की सोच पर उन्हें बुरा भला कहती हैं, लेकिन Mrs Turpin thank you Jesus कहकर अपनी ज़िंदगी पर फ़ख्रिया अंदाज में शुक्र अदा करती हैं, जिस पर मैरी किताब उठाकर मिसेस टर्पन के मुंह पर मार देती है और उसे कहती है कि जहन्नुम में जाओ तुम काली बूढ़ी भेड़। और उसके बाद मिसेस टर्पन अपने शोहर के साथ घर चली आती हैं। घर आकर वो मैरी के अल्फाज के बारे में सोचती रहती हैं। कुछ देर में क्लॉड खेत से मज़दूरों के साथ घर आता है। मिसेस टर्पन उन मज़दूरों को पानी देती हैं और फिर उन्हें मैरी के अल्फाज के बारे में बताती हैं, जिसे सुनकर वो मज़दूर उसे नज़रअंदाज कर देते हैं। उसके बाद मिसेस टर्पन पिग पार्लर चली जाती हैं, लेकिन वहाँ भी उनके दिमाग से मैरी के अल्फाज नहीं जाते और वो खुदा से बात करते हुए कहती हैं कि वो जहन्नुम में क्यों जाए, जहन्नुम में तो वो वाइट ट्रैशी और काले लोग जाएं। इतनी देर में मिसेस टर्पन के सामने एक नज़ारा आता है। वो अपने सामने एक रोशनी आसमान से जो आ रही होती है उसे देखते हैं और उस रोशनी के इर्द गिर्द आग फैली होती है। मिसेस टर्पन अचानक देखती हैं कि कुछ लोग जन्नत में दाखिल हो रहे हैं। उन लोगों में सबसे आगे वो लोग हैं जिन्हें मिसेस टर्पन कमतर समझती हैं, जैसा कि वो काला लड़का और मैरी ग्रेस, और सबसे पीछे हैं मिसेस टर्पन और उनके हस्बैंड क्लॉड। ये देखकर मिसेस टर्पन को एहसास होता है कि खुदा की नज़र में तो सब बराबर हैं और ये सोचने के बाद वो अपनी ज़िंदगी अच्छे से गुजारने लग जाती हैं और यहाँ पर ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। स्टोरी हमने देख ली, अब इसका Analysis देख लेते हैं हम। शॉर्ट स्टोरी का टाइटल है Revelation। Revelation का क्या मतलब है? Revelation का मतलब है ज़ाहिर करना। मिसेस टर्पन जो कि मेन कैरेक्टर है स्टोरी का, खुदा उनके सामने ज़ाहिर करता है कि जो वो सोचती हैं एक्चुअल रियलिटी वो नहीं है। मिसेस टर्पन को बहुत ज़्यादा गरूर है अपने ऊपर, अपनी खूबसूरती पर या अपनी बेहतरीन ज़िंदगी पर, लेकिन खुदा उनके सामने ज़ाहिर करता है कि वो जो जिन लोगों को अपने से कमतर समझती हैं उनका दर्जा खुदा की नज़र में उनसे ज़्यादा है।
मिसेस टर्पन को ये लगता है कि क्योंकि उनकी ज़िंदगी बेहतरीन है इसलिए खुदा की नज़र में उनका दर्जा भी बेहतरीन है, ऊपर है, और जो लोग काले हैं, जो लोग खूबसूरत नहीं हैं, उनका दर्जा उनसे कम है। लेकिन स्टोरी के लास्ट में हम देखते हैं कि उनके सामने रिवील होती है सच्चाई कि दर्जा बंदी किस तरीके से होती है, खुदा के सामने क्या है दर्जा बंदी, और वो ख़ुद को सबसे कमतर समझती हैं खुदा की नज़र में। ये है रिवलेशन। और इस रिवलेशन में, इस रिवील करने में मेन रोल प्ले करती है Mary Grace. Mary Grace Mrs Turpin के सामने लेकर आती है कि जो उनकी थिंकिंग है वो गलत है। She is the one who will go to hell. और ये चीज़ मिसेस टर्पन के दिमाग में बैठ जाती है, वो सोचती रहती हैं और खुदा से बात करती हैं, जिस पर उन्हें जवाब मिलता है कि जो वो सोचती हैं, जो उनकी थिंकिंग है वो गलत है, खुदा की नज़र में सब इक्वल हैं। तो Mary Grace main role play करती है इस रिवलेशन के अंदर। और यही इस स्टोरी का थीम भी है। क्या है? That anyone who considers himself or herself a righteous person but does not treat all people with equal value must change his or her actions, or he or she is not truly righteous at all. कि जो लोग खुद को बेहतर और दूसरों को कमतर समझते हैं उन्हें अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि वो हमेशा बेहतरीन नहीं है, हमेशा सबसे बरतर नहीं है और दूसरे लोग उनसे कमतर नहीं हैं। जो उनकी सोच होती है और उसी सोच की बेसिस पर वो दूसरे लोगों को ट्रीट करते हैं बुरे तरीके से, उन्हें अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है। उन्हें ये सोचना चाहिए कि वो दर्जा बंदी उनके दिमाग में है, खुदा की नज़र में सब लोग इक्वल हैं और उन्हें भी लोगों को अपने बराबर ही ट्रीट करना चाहिए। ये मेन थीम है इस स्टोरी का। तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।